स्कूल की परीक्षा हो या यूपीएससी का एग्ज़ाम हो, टॉप वही करते हैं जिनका दिमाग तेज़ होता है, जिनका दिमाग शार्प होता है। ब्रेन डेवलपमेंट हमारे पैदा होते ही शुरू हो जाता है। ये बहुत से फैक्टर पर डिपेंड करता है। तीन साल के बच्चे का दिमाग पिचानवे प्रतिशत तक बड़ा हो जाता है और पाँच साल तक होते ही उसका दिमाग पिचानवे प्रतिशत तक डेवलप हो जाता है। कुछ तरीके हैं जिससे आप ब्रेन पावर को बढ़ा सकते हैं, जैसे कि आप पजल खेलें, कार्ड्स ट्राई करें, अपनी वोकेबलरी बिल्ड करें, डांस सीखें, अपने सेंस का इस्तेमाल करें, न्यू स्किल्स लर्न करें, किसी दूसरे को न्यू स्किल्स सिखाएं, गाने सुनें, आने जाने के लिए नए रास्ते अपनाएं, मेडिटेशन करें, नई भाषाएं सीखें, एक्सरसाइज करें, कॉफ़ी पिएं, अच्छा खाना खाएं और अच्छी नींद लें। आप ये सब फॉलो करें और कितनी इम्प्रूवमेंट आई ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। जिन लोगों को ये सब करने के बाद भी कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, उन्हें सप्लीमेंट लेने की ज़रूरत है। मार्केट में दिमाग तेज़ करने के लिए भी टैबलेट्स और पाउडर्स अवेलेबल हैं, आप उनका सेवन कर सकते हैं, लेकिन डुप्लीकेसी से बच के रहें। आज मैं आपको एक ऐसे हर्बल प्रोडक्ट के बारे में बताने वाला हूं जो ओरिजिनल भी है और सेफ भी है। मैं बताऊंगा कि कितनी इफ़ेक्टिव है, इसमें क्या-क्या मिला हुआ है, ये काम कैसे करती है, इसे कब तक लेना चाहिए और सबसे ज़रूरी इसे लेने का सही तरीका क्या है जिससे आपको पूरा फ़ायदा मिले। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अब आप अधिक जानकारी के लिए हमारे ऑफिशियल Website www.infohub4.com से भी जुड़ सकते हैं। तो ये है Baidhyanath Brahmi Bati tablet. इसकी पैकिंग बॉटल फॉर्म की है जिसमें 80 टैबलेट्स अच्छे से सील पैक होते हैं, जिसकी एमआरपी एक सौ निन्यानवे रुपये है। ये आपको आयुर्वेदिक स्टोर, केमिस्ट शॉप या ऑनलाइन भी मिल जाएगी। मैंने अमेज़ॉन का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। ब्राह्मी बटी के हर एक टैबलेट में ब्राह्मी बावन दशमलव छः तीन मिलीग्राम अवेलेबल है। इसके अलावा इसमें काली मिर्च, रससिंदूर, शंखपुष्पी और स्वर्ण मक्षिक भस्म भी है। ब्राह्मी बहुत सी चीज़ों के लिए यूज़ होता है। ये फ्री रेडिकल्स को कम करता है और ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस से बचाता है। ये डिप्रेशन में यूज़फुल है। ये हेयर ग्रोथ को स्टिमुलेट करता है। ये हाइपरटेंशन मैनेजमेंट में भी यूज़फुल है। ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेट करता है और साइकोटिक डिसऑर्डर्स को भी ठीक करता है। इसका सबसे मेन काम यही है कि ये आपकी मेमोरी को इम्प्रूव करता है और कंसंट्रेशन पावर को मजबूत बनाता है। इसे बुद्धिवर्धक भी कहते हैं। अब बात करते हैं कि इसका डोज क्या है, लेकिन उससे पहले जानते हैं कि इसके यूज़ से पहले हमें क्या प्रिकॉशंस लेनी चाहिए। इसे खाने से पहले या तुरंत बाद अल्कोहल का सेवन ना करें। प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग के केस में इसका यूज़ डॉक्टर के कंसल्ट से ही करें। ध्यान रहे, सेम इंग्रेडिएंट की कोई और medicine ना खा रहे हो, ऐसा करने से डोज डबल हो सकता है। इसे ठंडी जगह पर स्टोर करें और बच्चों की पहुंच से हमेशा दूर रखें।
तो चलिए अब जानते हैं कि इसे लेने का सही तरीका क्या है। आप इसे एक या दो टैबलेट पूरे दिन में दो बार ले सकते हैं, एक बार सुबह और एक बार शाम। आप इसे पानी या दूध किसी के साथ भी ले सकते हैं। रिजल्ट आपको हफ्ते दस दिन में दिखने लग जाएगा और आप इसे एक से दो महीने तक लगातार खा सकते हैं। अब जानते हैं कि लोगों के मन में क्या-क्या सवाल रहते हैं इस टैबलेट को लेकर के। क्या ब्रह्मीवटी प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग में सेफ है? जवाब है मे बी इसके कुछ साइड इफेक्ट दिख सकते हैं और अगर ऐसा कुछ दिखे तो आप इसे लेना तुरंत बंद कर दें और डॉक्टर की सलाह लें। दूसरा सवाल, ब्रह्मीवटी का हमारे पेट पे क्या प्रभाव पड़ता है? जवाब है ये हमारे पेट के लिए बिल्कुल सेफ है। तीसरा सवाल, क्या ब्रह्मीवटी से नींद आती है? जवाब है ब्रह्मीवटी से नींद नहीं आती है। आप इसे खाकर ड्राइव भी कर सकते हैं और मशीन भी चला सकते हैं। चौथा सवाल है, क्या ब्रह्मीवटी एक एडिक्टिव medicine है? जवाब है नहीं, इससे कोई एडिक्शन नहीं होता है, ये आपके लिए बिल्कुल सेफ है। तो ये था वैद्यनाथ ब्राह्मी वटी के बारे में सब कुछ। अब भी आपके मन में कोई डाउट रह गया हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम आपका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। Thank you.